नवरात्रों के दिनों में सभी के घर में अष्टमी और नवमी की पूजा की जाती है और इस दिन एक खास प्रसाद बनाया जाता है, जो माता रानी का प्रसाद होता है। ये काले चने और सूजी का हलवा होता है। तो आज हम यही प्रसाद बनाने वाले हैं एक खास तरीके से। आई होप ये आपको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इसे। सबसे पहले हम काले चने बनाएंगे, तो उसके लिए मैंने एक कप चने पानी में भिगो दिए हैं। ये मैंने रात भर भिगो दिए हैं और ये अच्छे से फूल गए हैं। अब हमने इसका पानी निकाल दिया है और दो कप पानी हम डाल लेंगे और साथ ही साथ आधा छोटी चम्मच मैं इसमें नमक डाल रही हूँ, या स्वाद अनुसार आप नमक ले सकते हैं। ये अष्टमी वाले दिन या नवमी वाले दिन ही बनाया जाता है। कुकर में डालकर चार से पाँच सीटी आने तक हम इन्हें उबाल लेंगे या जब तक ये अच्छे से ये सॉफ्ट ना हो जाएं। देखिए मैंने इसे चार सीटी आने तक अच्छे से उबाल लिया है। ये बहुत ही अच्छे से पक गए हैं। देखिए एकदम सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम आगे का प्रोसेस शुरू करते हैं। तो उसके लिए मैंने एक पैन लिया है, दो चम्मच मैंने इसमें तेल डाल लिया है। साथ ही साथ दो से तीन चुटकी हम हींग डाल लेंगे, आधी छोटी चम्मच जीरा डाल लेंगे, चटकने देंगे जीरा। साथ ही साथ मैंने आधी छोटी चम्मच बारीक कटी हुई अदरक ली है। लहसुन का या प्याज का इस्तेमाल नहीं करना है। एक मैंने यहाँ हरी मिर्च ली है जिसे बारीक कट कर लिया है। भून लेंगे इसे अच्छे से। और अब मसाले डाल लेंगे। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच मैंने यहाँ जीरा और धनिया पाउडर लिया है जिसको तवे पर भून कर क्रश कर लिया है। आधी छोटी चम्मच हम इसमें गरम मसाला डाल लेंगे और साथ ही साथ मैं यहाँ स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ। नमक हम ध्यान से डालेंगे, हमने पहले भी डाल लिया था। और थोड़ा सा मैं इसमें आमचूर पाउडर डाल रही हूँ, एक छोटी चम्मच। आप चाहें तो चाट मसाला भी इसमें डाल सकते हैं। मिला लेंगे सभी मसाले अच्छे से। और अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ, दो से तीन चम्मच, जिससे मसाले जलेंगे नहीं। और अब हम इसमें चने डाल लेते हैं। जो हमने चने उबाल कर रखे हैं वो डाल लेंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। बस और कुछ डालने की इसमें बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा पानी डालकर हम इसे पका लेंगे अच्छे से। तो यहाँ मैंने आधा कप पानी लिया है, ये डाल लेंगे और इसे पका लेंगे। आधे कप से भी मैंने थोड़ा ही पानी लिया है और इसे ढककर हम पका लेते हैं करीब करीब चार से पाँच मिनट के लिए। चने ऑलरेडी पके हुए हैं तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। चार से पाँच मिनट हो गई हैं। देखिए ये बनकर तैयार हैं। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। देखिए काले चने बनकर तैयार हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने हैं। अब हम सूजी का हलवा बनाकर तैयार कर लेते हैं।
तो सूजी का हलवा बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई ली है, उसमें मैं आधे कप से थोड़ा सा कम घी डाल रही हूँ। मैंने पूरा आधा कप घी लिया है, लेकिन दो से तीन चम्मच मैंने बचा लिया है घी, बाद में हम यूज़ करेंगे। और इसमें मैंने आधा कप सूजी डाल दी है, बारीक वाली या मोटे वाली जो भी सूजी आपके पास हो आप वो ले लीजिए। इसे भून लेते हैं हम अच्छे से, जब तक कि सूजी से अच्छी सी खुशबू ना आने लगे और इसमें प्यारा सा कलर ना आ जाए। भून लेंगे करीब करीब हम चार से पाँच मिनट भून लेंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो रखेंगे। थोड़ा सा घी मैंने कम डाला था तो एक से दो चम्मच घी और डाल लेते हैं और इसे अच्छे से भून लेंगे। चार से पाँच मिनट हो गई हैं, देखिए ये अच्छे से भुन गई है और इसमें से बहुत ही प्यारी खुशबू आ रही है। अब हम थोड़े से ड्राई फ्रूट डाल लेंगे। इस टाइम ड्राई फ्रूट हम डालेंगे तो आ, वो भी अच्छे से क्रिस्पी हो जाएंगी, क्रंची हो जाएंगी। आप चाहें तो एक चम्मच घी डालकर इन्हें अलग से भी भून सकते हैं। अब हम पानी डाल लेते हैं। तो दो कप मैंने गर्म पानी लिया है। यहाँ गर्म पानी का यूज़ ही करना है, ठंडा पानी बिल्कुल नहीं डालना है। अगर आप चाहें तो चाशनी भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने चाशनी नहीं बनाई है। पहले मैं दो कप पानी डाल लूँगी और बाद में चीनी डाल लेंगे। अगर आप चाशनी बनाएं तो उसमें दो कप पानी ले लीजिए और आधा कप आप चीनी डालकर चाशनी बनाकर तैयार कर सकती हैं, वो आप इसी टाइम डाल लीजिए। लेकिन थोड़ा सा अच्छे से कलर आने दीजिए, तब आप चाशनी डालिए। तो अब हम इसमें चीनी डाल लेते हैं। तो आधा कप मैंने चीनी ली है। चीनी को अच्छे से मेल्ट होने तक हम पका लेंगे। करीब करीब तीन से चार मिनट हम इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर पकाएंगे। चीनी डालने पर इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाएगा, आप देख पा रहे होंगे। एक चौथाई छोटी चम्मच मैंने इसमें इलायची पाउडर डाल लिया है, जिससे बहुत ही प्यारी खुशबू आ जाएगी। और एक चम्मच मैं इसमें घी डाल लूँगी, जिससे इसमें बहुत ही बढ़िया शाइनिंग आ जाएगी। पका लेंगे दो मिनट। दो मिनट मैंने और हलवे को पका लिया है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुआ है, एकदम रसीला, मुंह में घुल जाने वाला सूजी का हलवा बनकर तैयार है। आप चाहें तो थोड़े से ड्राई फ्रूट इसमें और डाल सकते हैं। ड्राई फ्रूट यहाँ अपनी पसंद के आप कोई भी ले सकते हैं। तो डाल देते हैं, अच्छे से मिक्स कर देंगे। दोनों चीज़ें बना ली हैं तो सर्व कर लेते हैं। ये लीजिए, माता रानी का स्पेशल प्रसाद बनकर तैयार है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। आप भी इस नवरात्रि पर ये प्रसाद बनाइए, खाइए और अपने एक्सपीरियंस प्लीज़ मेरे साथ शेयर कीजिए। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो ढेर सारे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इसे फैमिली में, फ्रेंड में। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को आप ज़रूर प्रेस कर लीजिए जिससे नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।